नमो नारायन मित्रों, कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, एबं मजे में होंगे दोस्तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूँ कि के नाम वाले जातक एबम ए नाम वाले जातक यदी साधी करते हैं तो आपको साधी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए दोस्तो यदी आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो आपको सुनना चाहिए लेकिन सबसे पहले क्या करना है आपको वीडियो लाइक कर देना है साथ में इस पेशल रासी को आपको सब्सक्राइब कर देना है एबम वीडियो के नीचे में अपना नाम कमेंट कर देना है उसक पित्रो के नाम वाले जातक, एबम ए नाम वाले जातक, यदी किसी भी प्रकार के संबंध में आते हैं, तो आप दोनों के बीच में एक समानता बहुत ज्यादा होती है, इस नाम के जो जातक होते हैं, वो अपने अपने जीबन में एक समान होते हैं, इन दोनों की अपने अप सिक्ताएं होती है जो भी जरूरते होती है वो एक समान होती है एबम ऐसे समय में आप दोनों के बीच में जो बंधन बनता है वो बहुत जयादा रोमान चक एबम मजबूत होता है वैसे इसके हलाबा यदि के नाम वालों की बात करे तो के नाम वाले जो भी जातक होते हैं वो परिवर्तन सील होते हैं एबम हमेशा अपने जीवन में बदलाब करना परिवर्तन करना बहुत जयादा पसंद करते हैं हमेशा अपने जीवन में नए नए लोगों से मुलाकात करना नए नए लोगों से दोस्ती करना नए नए जगह पर भूमने जाना बहुत जयादा पसंद होता है एबम इसके हलाबा इस नाम के जो जातक होते हैं वो हमेशा अपने जीवन में जोखिम उठाना रिस्क उठाना बहुत जयादा पसंद करते हैं एबम कभी भी अपने जीवन में कोई भी जोखिम उठाने से ड़ते नहीं है घबराते नहीं है क्योंकि इनका जो confidence लेबल होता है वो बहुत जयादा मजबूत होता है एबम इस कारण से इस नाम के जो भी जातक होते हैं वो हमेशा अपने जीवन में बहुत जयादा तरक्की करते हैं लेकिन इसके हलाबा यदि ए नाम वालों की बात करे तो ए नाम वाले जो भी जातक होते हैं वो हमेशा अपने ज जीबन में सुवतंत्र होना आजाद होना बहुत जयादा पसंद करते हैं एबं कभी भी अपने जीबन में अपने आजादी के साथ में कोई भी समझोता करना पसंद बिलकुल भी नहीं करते हैं इस नाम के जो जातक होते हैं वो अपने दामपत्ते जीबन में या अपने प्रे होते हैं कभी भी अपने जीवन में अपने जीवन साथी के साथ में कोई भी छल कपट नहीं करते हैं मित्रों के नाम वाले जातक इबम ए नाम वाले जातक इन दोनों के बारे में इतनी बातें जानने के बाद यदि हम ये जानना चाहें कि आपको शादी करनी चाहिए या नही करनी चाहिए दोस्तों आप दोनों के बीच में जो बंधन बनेगा वो बहुत जयादा मजबूत रहेगा यानी कि आपको शाधी अवेस्से करनी चाहिए दोस्तों मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो लाइक कर दिया होगा साथ में स्पेशल रासी को आपने सबस्क्राइब कर दिया होगा एबम वीडियो के नीचे में अपने इस्ट देवता का नाम आप अवेस से कमेंट कर दे एबम वीडियो हर जगह से यर कर दे तो हम सम मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद